chapter 3, साझेदारी का पुनर्गठन, विद्यमान साझेदारों के लाभ विभाजन अनुपात में परिवर्तन। यानी कि साझेदार अगर अपने लाभ विभाजन अनुपात में चेंजेस करते हैं तो हमको यहाँ पे निकालना होता है कि साझेदार को कितना प्रॉफिट हो रहा है या फिर कितना उनको सेक्रीफाइस करना पड़ रहा है अपने प्रॉफिट में से। क्योंकि पहला अनुपात अगर उनका जो ओल्ड रेशियो था अगर वो ज़्यादा था और न्यू रेशियो अगर कम है तो वो उनको सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, और अगर ओल्ड रेशियो कम था और अभी न्यू रेशियो ज़्यादा है तो उनको गेन हो रहा है, यानी कि उनको प्रॉफिट हो रहा है, तो हमको वही रेशियो निकालना होता है। तो इसके लिए फॉर्मूला होता है old ratio minus new ratio, और फिर या तो हमारा गेनिंग आएगा या तो सेक्रीफाइसिंग आएगा। अगर सेक्रीफाइस है तो वो प्लस में आएगा और अगर गेन है तो फिर वो माइनस में आएगा। और अगर कुछ भी नहीं आ रहा, यानी कि ओल्ड और न्यू दोनों रेशियो अगर सेम है और ज़ीरो आ रहा है आंसर नील, तो इसका मतलब वो ना तो उनको सेक्रीफाइस करना पड़ा है और ना ही उनको कुछ गेन हो रहा है। अब इसका क्वेश्चन नंबर वन होगा। Question number one, A B partner है फर्म में जिनमें उनका profit sharing ratio था टू रेशियो वन का, और उन्होंने डिसाइड किया कि अब वो फ्यूचर में अपना प्रॉफिट इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। इसका मतलब अब उनका न्यू रेशियो जो है वो वन रेशियो वन हो गया। तो हमको उनका सेक्रीफाइसिंग और गेनिंग रेशियो कैलकुलेट करना है, जिसके लिए सॉल्यूशन होगा ओल्ड रेशियो उनका था टू रेशियो वन, यानी कि ए का रेशियो हो जाएगा क्योंकि टू दिया हुआ है तो टू लिखेंगे और डिनोमिनेटर में टू और वन को प्लस करके थ्री आ जाएगा। बी का रेशियो हो जाएगा one upon three. New ratio क्योंकि इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करना है इसलिए वन रेशियो वन होगा। ए का रेशियो हो जाएगा वन अपॉन टू, क्योंकि वन और वन को प्लस करेंगे तो नीचे डिनोमिनेटर में टू आएगा। सेम वही चीज़ बी के साथ होगा तो बी का रेशियो भी वन अपॉन टू हो जाएगा। अब हमारा फॉर्मूला होता है old ratio minus new ratio और फिर हमारा या इक्वल्स टू गेनिंग या फिर सेक्रीफाइसिंग। अब हम सबसे पहले ए का रेशियो निकालते हैं, तो ए का ओल्ड रेशियो था टू अपॉन थ्री और न्यू रेशियो था वन अपॉन टू, तो माइनस करेंगे। तो सबसे पहले माइनस करने के लिए हमको टू और थ्री का एलसीएम लेना होगा तो सिक्स आएगा। फिर थ्री से सिक्स को डिवाइड करेंगे तो टू आएगा और टू से टू को इंटू करेंगे तो फोर आ जाएगा। यानी कि हमको ये पता है कि एलसीएम लेने के टाइम पे अपन को जो डिनोमिनेटर है उसमें डिवाइड करना होता है और जो न्यूमरेटर है उसमें जो आया आंसर उसको इंटू करना होता है। वैसे ही अगर हम टू से थ्री सिक्स को डिवाइड करेंगे तो थ्री आएगा और थ्री वन ज़ा थ्री, इस तरीके से फोर माइनस थ्री आ गया। अब हम फोर में थ्री माइनस करेंगे तो वन अपॉइंट सिक्स आ जाएगा, जो कि सेक्रीफाइसिंग रेशियो होगा। अब हम बी का रेशियो निकालेंगे तो उसका ओल्ड रेशियो था वन अपॉइंट थ्री और न्यू रेशियो था वन अपॉइंट टू। माइनस करेंगे, एलसीएम लेंगे सबसे पहले तो सिक्स आएगा, फिर उसका एलसीएम करेंगे, थ्री से डिवाइड करेंगे सिक्स को तो टू आएगा, टू वन ज़ा टू माइनस टू से डिवाइड करेंगे सिक्स को तो थ्री आएगा, फिर थ्री वन ज़ा थ्री करेंगे तो यहाँ पे थ्री आ जाएगा, टू में से थ्री माइनस करेंगे तो माइनस वन आएगा, तो माइनस वन अपॉन सिक्स। तो मैंने बताया था कि अगर प्लस में आया है तो सेक्रीफाइस है और अगर माइनस में आया है तो गेनिंग है।
तो ए का जो सेक्रीफाइसिंग रेशियो है वो है वन अपॉन सिक्स और बी को गेन हो रहा है माइनस वन अपॉन सिक्स से, जो कि हमारा आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर टू, आयुष और आस्था एक फर्म में पार्टनर है जिसमें वो अपना प्रॉफिट और लॉस इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करते हैं और एक अप्रैल 2018 को उन्होंने डिसाइड किया कि वो अपना प्रॉफिट और लॉस फोर रेशियो थ्री में डिवाइड करेंगे। तो हमको उनका गेनिंग और सेक्रीफाइसिंग रेशियो कैलकुलेट करना है, तो इसके लिए सॉल्यूशन होगा। तो ओल्ड रेशियो हम सबसे पहले देखेंगे, आयुष का ओल्ड रेशियो होगा क्योंकि इक्वली डिवाइड कर रहा था इसलिए वन अपॉन टू और आस्था का भी होगा one upon two. New ratio क्योंकि वो था फोर रेशियो थ्री का, इसलिए उसका रेशियो बनेगा फोर अपॉन सेवन क्योंकि फोर और थ्री को प्लस करेंगे तो सेवन आएगा और आस्था का बनेगा थ्री अपॉन सेवन। अब इसका फॉर्मूला होगा old ratio minus new ratio equals to gaining या फिर सेक्रीफाइस। सबसे पहले हम आयुष का निकालेंगे तो उसका ओल्ड रेशियो था वन अपॉन टू और न्यू रेशियो था फोर अपॉन सेवन, तो टू और सेवन का एलसीएम होगा फोर्टीन। अब हमको क्योंकि नीचे डिवाइड और ऊपर इंटू करना होता है तो नीचे हम सबसे पहले डिवाइड करेंगे टू से फोर्टीन को तो आ जाएगा सेवन और सेवन वन ज़ा सेवन होगा इसलिए हम यहाँ पे सेवन लिखेंगे। फिर सेवन से डिवाइड करेंगे फोर्टीन को तो फिर आ जाएगा टू क्योंकि सेवन टू ज़ा फोर्टीन, फिर टू को इंटू करेंगे फोर से तो फोर टू ज़ा एट आ जाएगा। सेवन माइनस एट करेंगे तो आ जाएगा माइनस वन अपॉन फोर्टीन क्योंकि यहाँ पे डिनोमिनेटर फोर्टीन था। क्योंकि ये माइनस में आया इसलिए ये गेनिंग होगा। अब आस्था का हम देखेंगे तो उसका ओल्ड रेशियो था वन अपॉन टू और न्यू रेशियो था थ्री अपॉन सेवन, तो टू और सेवन का जो एलसीएम होगा वो फोर्टीन होगा और फिर अपन टू से जब फोर्टीन को डिवाइड करेंगे तो सेवन आएगा, फिर सेवन वन ज़ा सेवन हो जाएगा, फिर सेवन से फोर्टीन को डिवाइड करेंगे तो टू आएगा, फिर टू थ्री ज़ा सिक्स हो जाएगा, सेवन माइनस सिक्स करेंगे तो आएगा वन अपॉन फोर्टीन। तो ये हमारा सेक्रीफाइसिंग रेशियो होगा क्योंकि ये हमारा प्लस में आया है। तो यहाँ पे आयुष का जो गेनिंग रेशियो है वो है माइनस वन अपॉन फोर्टीन और आस्था का जो सेक्रीफाइसिंग रेशियो है वो है वन अपॉन फोर्टीन, जो कि हमारा आंसर होगा।